नमस्कार, DV News में आपका स्वागत है। मध्य प्रदेश विधानसभा चुनाव के लिए 17 नवंबर को वोटिंग हो चुकी है और इसके परिणाम 3 दिसंबर को घोषित किए जाएंगे। निर्वाचन आयोग ने वोटों की गिनती के लिए तैयारी शुरू कर दी है। इसके लिए निर्वाचन आयोग 30 नवंबर को और 3 दिसंबर को नेहरू स्टेडियम में demo के साथ प्रशिक्षण देगा। विधानसभा चुनाव के दौरान मतदान दल से पहले कर्मचारियों को लगभग चार बार प्रशिक्षण दिया गया था। इस बार प्रशिक्षण का पैटर्न भी बदला गया था। इस बार कर्मचारियों को hands on training भी दी गई थी। इसका परिणाम ये रहा कि ना तो mock poll और ना ही मतदान के दौरान अधिक शिकायत प्राप्त हुई है। इसी बात को ध्यान में रखते हुए मतगणना पर अधिक फोकस किया जा रहा है। पहले मतगणना करने वाले अधिकारियों को सिर्फ दो प्रशिक्षण दिए जाते थे, लेकिन इस बार तीन प्रशिक्षण दिए जाएंगे, जिसकी शुरुआत सोमवार से हुई है। दो शिफ्ट में होने वाले प्रशिक्षण में पहली शिफ्ट में 500 से अधिक अधिकारियों को प्रशिक्षित किया गया, जो कंट्रोल यूनिट में बंद मतों की गिनती करेंगे, जबकि दूसरी शिफ्ट में डाक मतपत्र की गिनती करने वाले और माइक्रो ऑब्जर्वर को प्रशिक्षण दिया गया है। इस दौरान नोडल अधिकारी आरपी अहिरवार ने एक एक कमरे में पहुंचकर प्रशिक्षण लेने वाले अधिकारियों से चर्चा भी की। बता दें, नोडल अधिकारी आरपी अहिरवार ने बताया कि 10 अलग अलग कमरों में प्रशिक्षण दिया जा रहा है। इस बार भी फोकस hands on training पर है, जिससे मतगणना के दौरान गलती की गुंजाइश कम से कम हो। उन्होंने कहा कि हम लोग अभी 10 कमरे में या जो काउंटिंग स्टार्ट हैं उनकी ट्रेनिंग कर रहे हैं और इसमें कुल मिलाकर हम एक हज़ार अठारह कर्मचारियों की ट्रेनिंग दिया जाएगा।